नमस्ते दर्शकों, मैं सुनीता पाहुजा, भारतीय उच्चायोग मॉरिशस में द्वितीय सचिव हिंदी एवं संस्कृति। साथियों, भारत में एक संस्था है Indian Council for Cultural Relations, जिसे हम अमूमन ICCR के नाम से जानते हैं और इसी नाम से उसके बारे में बात करते हैं। हम ज़्यादातर लोग हम जानते हैं कि ICCR विदेश में रह रहे छात्र छात्राओं और कलाकारों के लिए अनेक कार्यक्रम आयोजित करता है और अनेक विजिटर्स प्रोग्राम भी होते हैं जिसमें विदेशी लोग भारत में आमंत्रित किए जाते हैं। इस बार पहला अवसर था कि ICCR ने हिंदी के लिए एक कार्यक्रम किया, विश्व हिंदी यात्रा। इस कार्यक्रम में 13 देशों से 31 छात्र आमंत्रित किए गए, जिन्हें भारत सरकार ने अपने खर्चे पर आने जाने का खर्चा भारत सरकार ने दिया था। और ये सभी वो छात्र थे जो हिंदी बहुत अच्छे से बोल सकते हैं, समझ सकते हैं और इनमें से अधिकांश हिंदी लिख भी अच्छी सकते हैं। मैं अपने दर्शकों को, सभी मॉरिशस वासियों को बधाई देते हुए बताना चाहूँगी कि इस पहली हिंदी विश्व यात्रा में तीन छात्राएं मॉरिशस से भी चुनी गई थी और इनका जाना हुआ, दस दिन के लिए वहाँ रहना हुआ। आज हम आपकी बातचीत कराएंगे इन तीनों छात्राओं से जो हिंदी में बहुत ही मेधावी रही हैं और बहुत अच्छा प्रदर्शन उन्होंने किया हिंदी में, जिसके कारण इन्हें यह अवसर मिला। मैं स्वागत करती हूँ अपने स्टूडियो में हमारे साथ हैं कुमारी
श्रावणी।
श्रावणी बिहारी। आपको ये मौका मिला भारत जाने का, मैं बधाई देती हूँ। और हमारे साथ हैं वैदेही ठाकुर, बहुत बहुत स्वागत है। मैं चाहूँगी कि आप दर्शकों को बताएं अपनी हिंदी के बारे में कि कैसे आपने कहाँ से और कहाँ तक हिंदी पढ़ी और कैसे आपको ये शौक हुआ हिंदी पढ़ने का, बारी बारी से बताएंगे।
अ, मैंने मॉरिशस कॉलेज में एचएससी तक की पढ़ाई की है और इसके साथ साथ मैंने आर्य आर्यन वैदिक स्कूल से मैंने अ, प्रथमा प्रथमा से उत्तमा तक की पढ़ाई की है और अब मैं महात्मा गांधी संस्थान में बीए ऑनर्स हिंदी की तृतीय वर्ष की छात्रा हूँ। और बचपन से ही इसका श्रेय तो मेरी माँ को जाती है क्योंकि बचपन से ही उन्होंने मुझे बैठका में भेजा है।
जी।
वहाँ से उन्होंने मुझे प्रोत्साहित किया है कि मैं हिंदी पढ़ूँ, सीखूँ और मैं ICCR को धन्यवाद देना चाहती हूँ कि उन्होंने मुझे हिंदी विश्व यात्रा के लिए चुना है।
भारत में यह मेरी पहली यात्रा थी, इसलिए मुझे इसलिए यह मेरा मेरे लिए स्वर्णिम अवसर था, क्योंकि जो कुछ मैंने आज तक पाठ्यक्रमों में सीखा है, पढ़ा है और दूरदर्शन में देखा है, उसी का मैंने प्रत्यक्षदर्शी बना हूँ।
बहुत बहुत खूब। और वैदेही बताएंगे अपनी हिंदी हिंदी यात्रा, हिंदी की यात्रा, जो विश्व हिंदी यात्रा की उसका मौका तो हिंदी पढ़ने की वजह से मिला, तो थोड़ा सा उसके बारे में बताएं।
अ, मेरी हिंदी में रुचि बचपन से ही थी।
जी।
अ, मेरे दादाजी हिंदी के अध्यापक थे और इसलिए मेरे परिवार के सभी सदस्य हिंदी पढ़ते हैं। अ, बचपन से ही मैं रविवार के दिन बैठका में हिंदी पढ़ती आई हूँ। अ, मैंने हिंदी प्रचारिणी सभा से अ, उत्तमा की परीक्षा की थी और उस अ, 2019 में और उस समय मैंने प्रथम स्थान प्राप्त किया और इस कारण अ, मुझे ICCR के विश्व हिंदी यात्रा में भाग लेने का अवसर प्राप्त हुआ। मैं ICCR के प्रति आभारी हूँ कि उन्होंने मुझे चुना भारत जाने के लिए और वहाँ पर भारतीय संस्कृति के बारे में जानने के लिए और हिंदी भाषा के प्रति मेरी समझ को और बढ़ाने के लिए ऐसा अवसर मिला मुझे। वहाँ पर मैंने अन्य ऐसे अन्य बारह देशों के छात्रों से भी से भी मैं मिली हूँ और उनका हिंदी के प्रति प्रेम और रुचि के बारे में जानने का अवसर मिला, उनकी संस्कृति के बारे में, उनके देश के बारे में। ये अवसर मित्रता बनाने के लिए और अलग अलग दृष्टिकोण को विकसित करने के लिए था और इसके लिए मैं ICCR को धन्यवाद देती हूँ।
जी, तो बहुत अच्छा रहा, यानी कि भारत जाकर आपको ना केवल भारत बल्कि अन्य देशों से भी, क्योंकि मॉरिशस को मिला के तेरह देश से, तो जो अन्य बारह देशों से लोग आए थे उनके छात्र छात्राओं के साथ भी आपका संपर्क हुआ और आप कुछ जान पाए उनके देशों के बारे में भी।
हम्म। जी।
आपकी यात्रा कितने दिन की थी और कहाँ कहाँ आपका जाना हुआ?
अ, हमारी यात्रा दस दिनों तक का था और पहले प्रथम दिन हम दिल्ली पहुँचे थे। रात को हमने रात को हमने डायरेक्टर जनरल के साथ एक इंटरैक्शन सेशन किया।
जी, ओरिएंटल सेक्शन था जिसमें सभी जो जो बच्चे पहुंचते जा रहे थे वो सब जुड़ रहे थे।
हाँ। हाँ।
जी।
और फिर अगले दिन हम लाल किला गए थे दिल्ली और उसके बाद हम प्रधानमंत्री संग्रहालय, फिर शाम को हमने नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में एक नाटक भी देखा।
बहुत खूब।
और फिर उसके बाद हम दिल्ली यूनिवर्सिटी गए, जहाँ पर हमने विद्यार्थियों से बातचीत की, उन उनके बारे में कुछ जाना और फिर हमने होटल अमन में डीजी के साथ एक वहाँ पर जो डिस्ट्रिक्ट शिक्षक प्रधानमंत्री हैं योगेंद्र उपाध्याय जी, उनके साथ हमने लंच किया। अगले दिन हम आगरा गए थे। वहाँ पर हमने ताजमहल देखे, लाल किला गए, मीना बाज़ार भी घूमने गए थे।
जी।
और फिर उसके बाद हम दिल्ली, फिर उसके बाद हम वापस आ गए थे दिल्ली और दिल्ली में दिल्ली हाट और फिर हम दैनिक जागरण जो एक न्यूज़पेपर है वहाँ के ऑफिस में गए। फिर महाराष्ट्र सदन में वहाँ के जो प्रेसिडेंट है श्री विनय सहस्त्रबुद्धे जी, उनके साथ डिनर किए।
हम्म।
और उसके बाद हमने लता मंगेशकर के एक गाने भी सुने। और फिर उसके बाद हम नागपुर के लिए निकल गए थे।
इस बीच आप नेशनल क्राफ्ट्स म्यूज़ियम भी जाने का मौका मिला आपको?
हाँ, बीच हम नेशनल क्राफ्ट म्यूज़ियम भी गए थे।
हम्म, तो बहुत ही विस्तृत कार्यक्रम था, मतलब आप पढ़ने लिखने वाले बच्चों से भी मिले, हिंदी बोलने का मौका भी मिला, दिल्ली हाट में शॉपिंग करने को भी मिली और दिल्ली और आगरा दोनों का लाल किला भी और ताजमहल भी आपने देखा।
हाँ। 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 हाँ।
तो एक बहुत ही भारत को जितना आपने पढ़ा समझा है पुस्तकों में, फिल्मों में, उसका एक दूसरा रूप शायद आपको अलग तरह से देखने को मिला होगा, क्योंकि जब आप जाते हैं और किसी चीज़ को देखते हैं तब आपकी समझ और, जैसा कि वैदेही ने बोला कि विकसित होती है उन सब चीज़ों के बारे में।
हाँ। हाँ।
फिर आपका अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्व महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी
महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय में गए, वहाँ के गेस्ट हाउस में, हाँ, वहाँ पर रुके और वहाँ पर एक सेशन भी हुआ था।
वर्धा में। जी।
और फिर उसके बाद हम वहाँ पर विशेषकर हम बच्चों के लिए मलखम का एक प्रदर्शन भी हुआ था, जो एक भारतीय मलखम खेल है, वहाँ उसका प्रदर्शन हुआ था।
हाँ।
और फिर उसके बाद हम अ, उसके बाद हम गांधी सेवाग्राम आश्रम गए थे और heritage trail and Gandhi hill भी गए थे। और फिर
तो बहुत ही मतलब अलग अलग तरह से आपको अलग अलग चीज़ों से जुड़ने का मौका मिला। तो यहाँ जो आप हिंदी के विद्यार्थी थे उनसे भी आपकी बातचीत हो पाई तीनों विश्व मतलब हिंदी विश्व दिल्ली विश्वविद्यालय आप गए, केंद्रीय हिंदी संस्थान आगरा गए और फिर आप वर्धा में भी गए, अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय में भी।
हाँ। हाँ।
तो अच्छे से आपको हिंदी बोलने वालों से बातचीत हुई। हम चाहेंगे कि आप हमारे दर्शकों को बताएं कि यहाँ हिंदी में बात करके आपको या कैसा, मतलब हिंदी विद्यार्थियों से मिलकर कैसा लगा?
हाँ। बहुत अच्छा लगा।
बल्कि मैंने कुछ और भी जाना है, इससे पूर्व मुझे नहीं पता था। यहाँ पर अ, महात्मा गांधी संस्थान में अ, दोनों भारतीय और मॉरिशस साहित्य के बारे में हम पढ़ते हैं, जानते हैं। पर वहाँ पर जब मैंने अ, उन विद्यार्थियों से वार्तालाप किया, तब मुझे यह ज्ञात हुआ कि भारत में भी मॉरिशस हिंदी साहित्य का अध्ययन होता है।
अरे अच्छा, ये तो मेरे लिए भी एक जानकारी है।
और खुशी की बात यह है कि भारत के पीएचडी के छात्र छात्राएं मॉरिशस के संदर्भ में भी अपने शोध कार्य कर रहे हैं।
हम्म, हम्म, जैसे यहाँ मॉरिशस में भारत के साहित्यकारों को पढ़ाया जाता है।
भारत हाँ।
बहुत सुंदर। वैदेही, हम आपसे जानना चाहेंगे कि वहाँ जो आपने दिल्ली का भी और आगरा का भी लाल किला देखा और इस तरह जो आपने पर्यटक स्थल देखे, उनके बारे में थोड़ा सा अपना जो अनुभव है वो साझा करें।
जी। हमारे यात्रा के प्रारंभ में हम लाल किला गए थे दिल्ली में। वहाँ पर हमने उसकी ऐतिहासिक महत्व और वास्तुकला के बारे में जाना है। और लाल किला तो मुग़ल सम्राट का एक प्रतीक है और उसकी जो कैसे कैसे बनाया गया है, उसकी संरचना सबके बारे में और अतीत में जिस इतिहास में उसका क्या महत्व था, ये भी जाना।
जी। जी।
आगरा के भी हम लाल किला हम हमने देखा।
हम अपने दर्शकों को आ, का परिचय कराएंगे हमारी तीसरी छात्रा से जो जिनका भारत जाना हुआ इस विश्व हिंदी यात्रा के अवसर पर। आप हैं गायत्री शिक्षा कालीचरण जी, और आप भी क्योंकि हिंदी में आपका प्रदर्शन बहुत अच्छा रहा तो आपको मौका मिला ये सुनहरा अवसर भारत जाने का। तो हमारे साथ साझा करें कि आपको कैसा लगा। और हम बात कर रहे थे ताजमहल की, तो ताजमहल जाकर आपको कैसा कैसी अनुभूति हुई?
ताजमहल जाकर हम बहुत प्रसन्न हुए क्योंकि वहाँ पर ताजमहल की सौंदर्य, भव्यता और उसका आकर्षण देखना देखने का सुनहरा अवसर प्राप्त हुआ। वहाँ पर हमने ताजमहल की वास्तुकला को भी देखने का अवसर मिला और हमें मीना बाज़ार भी ले गए थे जहाँ पर हमने बहुत ख़रीदारी भी की है।
और ताजमहल की जो कहानी है वो भी आपको मालूम है और वो आपको देखकर लगा कि हाँ सच में वो उतना सुंदर है कि उसे पूरे विश्व में इतना माना जाता है।
जी। जी।
और सब
ताजमहल को आठ अजूबे में से माना जाता है जो एक प्रेम का प्रतीक भी माना जाता है जो शाहजहाँ ने मुमताज़ के प्रेम में बनवाया था।
जी जी। जी, और अपनी यात्रा के बारे में आप कुछ अनुभव साझा करें कि आपको वहाँ जाकर और क्या-क्या नई जानकारी प्राप्त हुई,
जी अ, मैं बहुत प्रसन्न हूँ कि मुझे ICCR ने यहाँ अवसर प्राप्त
प्रदान किया।
जी और वहाँ पर मैंने भारतीय संस्कृति के बारे में भी
हम्म।
मुझे पता चला। यही नहीं बल्कि जो बारह देशों से आए हुए छात्र के बारे में भी जानने का अवसर मिला और उनके रहन सहन के बारे में भी पता चला।
जी। और अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय, महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय में आ, कुछ सत्र भी हुए, बातचीत हुई।
जी। जी, संवादात्मक सत्र भी सत्र भी हुआ था जिससे हम छात्र से बात कर पाए और उनके बारे में भी जान पाए कि कैसे वे हिंदी से प्रेम करते हैं।
हिंदी। हम्म हम्म। और एक कार्यक्रम एजुटेनमेंट पर भी था वहाँ पर, प्रोफेसर विजय कुमार मल्होत्रा जी का एक प्रेजेंटेशन था जिसमें वो उन्होंने फिल्मी डायलॉग्स और गानों के साथ हिंदी का वो कैसे सीखी जाए उसके बारे में भी।
जी, उन जी।
तो आपको एक बहुत ही वैरायटी कहें कि आपको प्रोग्राम्स देखने को मिले। और आप अपने कुछ और अनुभव साझा करें अपनी यात्रा के बारे में।
हम नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा गए थे जहाँ पर हमने तानीला तानियो नामक नाटक देखा था और ये अरुणाचल प्रदेश के एक लोक कथा पर आधारित है और इसमें बाघ और मनुष्य का जो संबंध है ये उस पर ऐसे कुछ है।
हम्म
पर इस नाटक का एक बहुत ही महत्वपूर्ण संदेश था, प्रकृति के साथ एकता से रहना चाहिए।
हम्म हम्म।
जैसे कि जो प्राचीन सभ्यताएं हैं, जैसे कि वो प्रकृति के साथ रहते हैं, हमें भी उसी तरह पृथ्वी की रक्ष, रक्षा करनी चाहिए अपने आधु हाँ।
मतलब जो भी हमारे प्राकृतिक संसाधन हैं उनका हम दुरुपयोग ना करें ताकि आने वाली जो पीढ़ियां हैं उन्हें भी वो सब लाभ मिलते रहें जो हम उठा रहे हैं, जिसे हम अंग्रेजी में सस्टेनेबल डेवलपमेंट कहते हैं।
जी। लाभ मिले, हाँ।
तो अब तक जितने भी प्रधानमंत्री रह चुके हैं भारत के, उन सब के बारे में आपको वहाँ जानकारी।
तो यह जी उन सब के बारे में और भारत का विकास उन्होंने कैसे किया उन सब के बारे में जानने का अवसर मिला।
हम्म, हम्म, हम्म। आप अपने कुछ और अनुभव साझा करने चाहेंगे गायत्री जी?
जी जी, नेशनल ड्रामा जाने के बाद जो मनोरम नाटक देखने को मिला, इससे मुझे प्रेरणा मिली कि मैं भी अपने देश में इस तरह की नाटक को प्रस्तुत कर सकूं और नौजवानों को भी प्रोत्साहित कर सकूं कि वे हिंदी पढ़ें और इन प्रकार के नाटकों में भी भाग लें। दरअसल जब मैं चार साल की थी तब से मैं अपनी गांव की बैठका जाती हूँ और अपनी बहन के साथ मैं जाती थी हर रविवार को।
हम्म।
वहाँ पर मैंने हिंदी सीखी है और अन्य प्रतियोगिताओं में भी भाग ली है, जैसे कि रामायण चांटिंग कंपटीशन में, होली चौताल कंपटीशन, हनुमान चालीसा में भी भाग ली है।
मतलब जहाँ जहाँ हिंदी बोलने का अवसर मिला आपने छोड़ा नहीं, इसलिए हमने आपको ये अवसर दिया कि आप भारत जाएं और पहली बार आपका जाना हुआ भारत, बहुत बहुत बधाई आपको।
जी जी। जी। जी, ये मेरी मेरी पहली बार थी।
वैदेही, आप हिंदी पढ़ने वालों के लिए या जिन्हें हिंदी पढ़नी चाहिए, पढ़ रहे हैं और और ज़्यादा प्रेरित हों, और हम चाहेंगे कि जो छात्र छात्राओं के माता पिता हैं वो भी और ज़्यादा प्रेरित करें अपने बच्चों को। तो कोई संदेश देना चाहेंगे आप हिंदी के लिए?
अ अ, हिंदी भाषा कर अ, पढ़ने के बहुत ही अ, वैज्ञानिक लाभ हैं। वैसे तो हर एक भाषा पढ़ने के लिए वैज्ञानिक लाभ है और मॉरिशस में हम अ, हिंदी भाषा को आसानी से पढ़ सकते हैं क्योंकि जगह-जगह पाठशालाओं में, बैठकाओं में हिंदी की पढ़ाई होती है।
जी जी। जी।
और हिंदी पढ़ने से ही अ, जो अ, अभी के विद्यार्थी हैं उन्हें भविष्य में ये अवसर मिलेगा कि वो भी ICCR के द्वारा आयोजित हिंदी विश्व यात्रा पे जाएँ। अ, ये यात्रा अ, अ, मतलब लोगों के व्यक्तिगत विकास के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि एक नए देश में जाना, वहाँ के लोगों अ, मूल भाषियों से अ, बात करना और वहाँ के रीति-रिवाज़, उनकी परंपराओं के बारे में सीखना और जो विदेशी लोग हैं, जो हिंदी पढ़ते हैं, उनसे भी अ, बात करना, तो ये उनके लिए बहुत ही लाभदायक है उनके स्वयं स्वयं के लिए। और वो जो भारतीय संस्कृति से जो हमारी अ, जो जुड़ी हुई अ अ, डोर है, उसके बारे में भी उनको उनको अ, जानने का अवसर मिलेगा।
जी।
वैसे हिंदी पढ़कर भी वो अ, भारतीय संस्कृति के बारे में भी जान पाएँगे और अपनी और हमारे जो पूर्वजों हैं उनसे जो उनसे वो जुड़ पाएँगे अपनी संस्कृति से।
बिल्कुल।
तो ये उनके लिए बहुत ही लाभदायक होगा।
जी, और इससे जो हम दोनों देशों के रिश्ते हैं वो भी मजबूत होते हैं, क्योंकि भारत और मॉरिशस यूं ही बहुत निकट हैं।
वो भी संबंध हाँ।
भारत से ही पूर्वज यहाँ आए थे और आज उन्हीं की पीढ़ियाँ हैं जिनमें से आप लोग हैं। तो मैं समझती हूँ कि वो रिश्ता आज अगर बच्चे भी वहाँ जाते हैं और वहाँ से कुछ न कुछ लेकर आते हैं और वहाँ के बच्चे, वहाँ के लोग भारत के मॉरिशस में आते हैं, तो ज़रूर दोनों देश और भी ज़्यादा नज़दीक आ जाएंगे। आप कुछ संदेश देना चाहेंगी हिंदी पढ़ने वालों के लिए?
जी, मैं ख़ासकर माता पिता को ये संदेश देना चाहती हूँ कि वे अपने बच्चों को प्रोत्साहित करें कि हिंदी पढ़ें, हिंदी सीखें। अ, रविवार को अगर समय हो तो उनके बच्चों को अ, बैठका भेजें ताकि वे हिंदी और भारतीय संस्कृति के बारे में उनको कुछ जानकारी प्राप्त हो सके।
बिल्कुल। जी जी जी, बहुत बहुत धन्यवाद आप दोनों का, आप आए और हम आशा करते हैं कि ये जो दस दिन में एक झलक आपको भारत की मिली, क्योंकि भारत बहुत ही विस्तृत देश है और बहुत कुछ है वहाँ देखने जानने को, तो हम चाहेंगे कि आपको ज़रूर और अवसर भी ऐसे मिलते रहें, एक नहीं अनेक अवसर मिलें और आप भारत भी जाएं और अन्य देशों में भी आपको जाने का अवसर मिले। आपका भविष्य बहुत उज्जवल हो, हम ऐसी कामना करते हैं और आपको धन्यवाद देते हैं इस कार्यक्रम में आने के लिए।
श्रावणी ने हमें बहुत अच्छी तरह बताया कि इन दस दिनों में आपका कहाँ कहाँ जाना हुआ, किस किस स्थान पर जाकर आपको कैसा कैसा अनुभव हुआ और क्या क्या आपको लगा कि आपने उपलब्धि कुछ हासिल की है। आ, मैं चाहूँगी कि गायत्री आप हमें बताएं, आ, आप बताना चाह रही थी हमें दैनिक जागरण के कार्यालय में आपको जाने का अवसर मिला, तो वहाँ का अनुभव कैसा रहा और किस तरह का वहाँ आपका दौरा था, कौन थे वो लोग वहाँ पर और क्या क्या हुआ वहाँ?
दैनिक जागरण के बारे में। जी। वहाँ पर अ, जाने के बाद हमें ये अवसर मिला कि हम खुलकर बात कर कर पाएँ और एक प्रकार से अम, बिना भय हम हिंदी बोल पाएँ और एक तरह से मुझे अपने आप पर विश्वास हुआ।
बहुत अच्छी बात है, तो आपका आत्मविश्वास भी बढ़ा हिंदी बोलने का, प्रेम तो आपके मन में है ही हिंदी के प्रति।
जी। जी। जी।
और हम श्रावणी से जानना चाहेंगे थोड़ा सा और इस बारे में, जो आपकी यात्रा थी उसके कुछ अनुभव साझा करें कि आपका जो जाना हुआ, जब आपका चयन हुआ तो आपको कैसा लगा और लौट कर आपको कैसा लग रहा है और आप क्या संदेश देना चाहेंगी मॉरिशस में अन्य आपके साथियों को।
हाँ। अ, जब हम जैसे कि हमने आपको बताया कि यह मेरी पहली यात्रा थी, तो मैं बहुत ही उत्सुक थी अ, वहाँ की जो संस्कृति के बारे में जानने के लिए, उन लोगों से बातचीत करने के लिए और ये अ, दिल्ली हिंदी विश्वविद्यालय अ, केंद्रीय हिंदी संस्थान और महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय में भी जब हमने अ, विद्यार्थियों से बातचीत की तो हमें बहुत अच्छा लगा। और जैसे कि शिक्षा ने अभी बताया, मैं भी अ, जब मैं वापस आई तो जैसे मुझ में एक अ, अलग सी अ, मैं अलग सी, मैं अंदर से बहुत ही मोटिवेटेड ऐसा प्रतीत हुआ।
नई ऊर्जा आपको लग रही थी कि ऊर्जावान हो गई आप।
हाँ। हाँ, और मेरा भी आत्मविश्वास और भी बढ़ा।
जी, बहुत बहुत अच्छी बात है। हम आपको धन्यवाद देते हैं। पहले तो आपको बधाई देते हैं कि आपने अपने जीवन में जो भाषाओं को स्थान दिया, आप अन्य भाषाएं भी पढ़ते हैं मॉरिशस में और हिंदी में अच्छा प्रदर्शन करके आपको ये अवसर मिला। तो मैं बताना चाहूँगी अपने दर्शकों को कि 200 साल पहले, लगभग 200 साल पहले जो भारत से आए थे पूर्वज, वो अपने साथ भाषा और संस्कृति का जो खजाना लाए थे, आज की पीढ़ी ने उसे बहुत अच्छे से सहेज कर ही नहीं रखा, मैं समझती हूँ उसमें बहुत संवर्धन भी कर रहे हैं। अगर आज हमारे साथ युवा पीढ़ी जुड़ रही है तो मैं समझती हूँ इससे बड़ा प्रमाण और कोई नहीं है कि जो माता पिता हैं वो भी चाह रहे हैं कि उनके बच्चे भाषा भी सीखें, संस्कृति से भी जुड़ें, और यही वो चीज़ है जो हमारे व्यक्तित्व को बहुत ही सकारात्मक दिशा में विकसित कर सकती है। तो मैं बधाई देती हूँ इन तीनों छात्राओं को भी जिन्होंने हिंदी, मैं समझती हूँ तीनों ने ही बैठकाओं में हिंदी का ज्ञान प्राप्त किया, जहाँ पर शुरुआती कक्षाओं से लेकर और प्रथमा, मध्यमा, उत्तमा तक की पढ़ाई की जाती है।
हाँ।
मैं दर्शकों को बता दूं क्योंकि इस समय विदेश से भी कुछ दर्शक हमें देख रहे होंगे, तो उन्हें बताएं कि जो उत्तमा की पढ़ाई बैठकाओं में की जाती है वो स्नातक स्तर की होती है। हिंदी के साहित्यकार जो भारतीय साहित्यकार हैं उनके बारे में भी पढ़ाया जाता है, उनके उपन्यास भी पढ़ाए जाते हैं। तो वो शिक्षा हासिल करके आपको ये अवसर मिला कि आप भारत गए। मैं आपकी ओर से पूरे मॉरिशस वासियों को भी बधाई देती हूँ कि आपको यहाँ रहकर, क्योंकि आपको ये प्रेम तो है मन में सबके, लेकिन बड़ी बात यह है कि मॉरिशस में शिक्षा के अवसर भी हैं हिंदी के, हिंदी स्कूलों में भी पढ़ाई जाती है, हिंदी बैठकाओं में भी पढ़ाई जाती है। और मैंने देखा बहुत से बच्चे नाटकों में भी रुचि लेते हैं। तो जैसा कि आपने कहा कि नाटक तो एक नया, मतलब शायद समझूंगी कि आपके जीवन में एक पहलू जुड़ा कि हो सकता है आप नाटक की तरफ प्रेरित हों या आप दैनिक जागरण के कार्यालय में गई तो आपको कहीं ना कहीं पत्रकारिता से जुड़ने का अवसर मिले या वो इच्छा जागे आपके मन में। तो हम बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं आपको कि आप तीनों ने जीवन में इतनी मेहनत की कि यह अवसर आपको मिला। बहुत बड़ी उपलब्धि है, इतनी युवा एज में आपको ये सब मौका मिल गया, आप भारत गए और हम आशा करते हैं कि आपको फिर और मौके मिलें भारत जाने के, अपने बलबूते पर भी जाएं और और अवसर भी मिलें और अन्य देशों में भी ज़रूर आप जाएं और अपने जीवन में जो भी करें बहुत अच्छे से करें, बहुत अच्छा आपका भविष्य उज्जवल रहे। बहुत बहुत आभार आपका आने के लिए, धन्यवाद।